Hello guys, video में आपको बताऊंगा किस तरीके से आप vs code में C++ के प्रोग्राम को रन करोगे एंड एक सेटअप बनाओगे और कौन-कौन सी आपको इसमें एक्सटेंशन इंस्टॉल करनी है ये भी मैं आपको बताऊंगा। बेस्ट आपका सेटअप बनवाऊंगा और इसमें हम MinGw compiler को इंस्टॉल करेंगे और गाइस जो भी प्रॉब्लम्स आएंगी उन्हें हम काउंटर करेंगे और बिल्कुल इजी स्टेप में बताऊंगा। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को।
सबसे पहले आपको अपना ब्राउज़र ओपन करना है एंड यहाँ पर ब्राउज़र ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर टाइप करना है MinGw compiler. तो आप एंड आपको पहली वेबसाइट दिखेगी सोर्स फोर्ज, इस पर आपको क्लिक करना है। ये लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से भी आप यहाँ पर आ सकते हो। जैसे ये वेबसाइट ओपन होगी तो आपको इस तरह का इंटरफेस शो होगा। यहाँ, यहाँ पर आपको दिखेगा कि एक वीक में कितने डाउनलोड हुए, तो यहाँ पर आप देख सकते हो। इसके लिए आपको यहाँ पर आना है फाइल पर और फाइल पर आने के बाद आपको डाउनलोड लेटेस्ट वर्जन पे क्लिक कर देना है। यहाँ से आपको जो MinGw है वो यहाँ से डाउनलोड करना है। यहाँ से कुछ ही देर में आप जैसे इस पर क्लिक करोगे तो ऑटोमेटिकली डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पर टाइम चलेगा और यहाँ पर आपकी फाइल इस तरीके से, इस तरीके से डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगी। तो यहाँ पर ये डाउनलोड हो चुकी है, कुछ ये के बी की है। मैं इसका साइज़ दिखा देता हूँ आपको। मैं आपको इसका साइज़ दिखाऊँ तो तकरीबन ये 85 के बी की है। डाउनलोड करने के बाद आपको इसे काट देना है, यहाँ से वापस आना। आप इसे इंस्टॉल करते हैं, इसके लिए आपको इसे ओपन कर लेना। मैं यहाँ से ओपन करता हूँ डाउनलोड में एंड इसे आपको इंस्टॉल और कंटिन्यू एंड आपको एंड आपको क्लिक करना है कंटिन्यू पे। एंड गाइस अगर आपको इस तरह का इंटरफेस शो नहीं हो रहा तो इसका मतलब है कि आपका इंस्टॉलेशन हो चुका, लेकिन अगर आपको इस तरह का इंटरफेस आ रहा तो आपको इस पर क्लिक करना पड़ेगा इस तरीके से और मार्क फॉर इंस्टॉलेशन के लिए हर एक चीज़ को आपको सेलेक्ट करना है, इसे इसे आपको सेलेक्ट कर लेना है इस तरीके से। एंड इसके बाद आपको इंस्टॉलेशन पाना और यहाँ पर आने के बाद अप्लाई चेंजेस पर आपको आना है और यहाँ पर आपको इसे क्लिक कर देना और अप्लाई आपको इस तरह का इंटरफेस होगा, आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना। यहाँ पर आपको इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो जाएगा, जब जो ये पैकेज है ये इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएंगे। तो गाइस यहाँ पर कुछ टाइम लगेगा, वेट करना। और यहाँ पर जो आपका पीसी है वो इंटरनेट से कनेक्ट होना चाहिए। तकरीबन यहाँ डेढ़ सौ से दो सौ एम बी करीब ये लेगा। तो यहाँ पर वेट करना, तकरीबन यहाँ दस से पंद्रह बीस भी मिनट ले सकते। ये, ये आपकी इंटरनेट की स्पीड और आपकी पीसी की स्पीड पर डिपेंड करता है। बाकी यहाँ पर पंद्रह से बीस मिनट ये लेगा इंस्टॉलेशन में। एंड यहाँ पर आपको क्लोज डायलॉग ऑटोमेटिकली जब ये हमारा इंस्टॉल हो जाएगा तो इसे आपको क्लोज पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर ऑटोमेटिकली ये क्लोज हो जाएगा।
एंड ये इंस्टॉल हो चुका, तो यहाँ से इसे आपको काट देना और काटने के बाद आपको जस्ट अपने सी ड्राइव के अंदर आना और सी ड्राइव के अंदर आने के बाद आपको आपको यहाँ पर मिंजे डब मिंजे डब्लू नाम से फोल्डर क्रिएट हो गया होगा, आपको इस पर क्लिक करना है एंड यहाँ से बिन के अंदर आना आपको और ये इसका पाथ यहाँ से कंट्रोल सी करके कॉपी कर लेना है और इसके बाद आपको ओपन करना अपना इन्वायरमेंट यहाँ पर। इसके बाद इन्वायरमेंट वेरिएबल्स पे आपको क्लिक करना और यहाँ से आपको पाथ पे क्लिक करना और यहाँ पर आपको न्यू करके कंट्रोल वी करके यहाँ पेस्ट कर देना है, ओके कर देना है यहाँ पर आपको ओके कर देना है यहाँ पर, इसे भी यहाँ पर यहाँ पर ओके कर देना।
सक्सेसफुली MinGw compiler को इंस्टॉल करने के बाद अब हम मैं यहाँ पर एक फोल्डर क्रिएट कर लेता हूँ। गाइस अगर आप vs code के बारे में नहीं जानते और आप नहीं जानते कि vs code को कैसे डाउनलोड करके इंस्टॉल करना है तो उस और किस तरीके से इसे यूज़ करना, तो इस पर मैंने वीडियो बना दी है। उस वीडियो का मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ पर मैंने शुरू से लेकर एंड तक एक्सप्लेन किया है vs code को किस तरीके से आप यूज़ करोगे। तो उस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप देख लेना और आपको बहुत सी चीज़ें उसमें पता चलेंगी। तो यहाँ पर हम एक फोल्डर बना लेते हैं और इस फोल्डर में हम यहाँ पर मैं C plus plus test program, हम यहाँ सी का फर्स्ट प्रोग्राम रन करेंगे और जस्ट मैं इस फोल्डर को ओपन कर लेता हूँ vs code में। vs code को मैं अपना ओपन करता हूँ एंड यहाँ पर file open folder, open folder यहाँ पर होगा, इसे जस्ट और C plus plus test program and यहाँ पर हम एक न्यू फाइल क्रिएट कर लेते हैं। फाइल पाते हैं नेक्स्ट न्यू टेक्स्ट फाइल, इसका मैं नाम रख देता हूँ एंड सेव, इसका नाम मैं रख देता हूँ first dot C C P P, C P P extension के साथ इसे सेव करोगे आप, dot C P P extension के साथ सेव करोगे एंड इसके बाद इसे सेव कर लेते हैं यहाँ पर। और जस्ट आपको यहाँ पर आना है पाँचवें नंबर पे एक्सटेंशन, आपको कौन कौन सी एक्सटेंशन इसके लिए इंस्टॉल करनी है यहाँ पर आप आओगे। आने के बाद आपको सबसे पहले एक्सटेंशन यहाँ पर इंस्टॉल करनी है कोड रनर, ये वाली आपको कोड रनर एक्सटेंशन आपको इंस्टॉल करनी है। यहाँ पर मैंने ये इंस्टॉल कर रखी है, हमारा काफ़ी ज़्यादा टाइम सेव हो जाएगा। यहाँ पर आप इंस्टॉल इंस्टॉल का ऑप्शन होगा इस पर, आप यहाँ पर क्लिक कर दोगे ऑटोमेटिकली ये तकरीबन दो से तीन एम बी की है, तो ये ऑटोमेटिकली हो जाएगी आपको तकरीबन दस सेकेंड के अंदर अंदर आपकी ये इंस्टॉल हो जाएगी, दस या पंद्रह सेकेंड के अंदर अंदर। इसके बाद आपको आना है जस्ट दूसरी जो एक्सटेंशन आपको इंस्टॉल करनी है वो माइक्रोसॉफ्ट की है, C and C plus plus के लिए स्पेशल है वो, C and C plus plus दोनों में ये काम आती है। इसे आप यहाँ से हटा देता हूँ, इसे इंटर करोगे ये वाली आपको माइक्रोसॉफ्ट की एक्सटेंशन है यहाँ पर, आपको यहाँ पर देख सकते हो 46 मिलियंस इसे लोगों ने इंस्टॉल किया अपने vs code में। बहुत ही ज़्यादा कमाल की एक्सटेंशन है, इसे आप ज़रूर यूज़ करो। ये सी एंड सी प्लस प्लस दोनों के लिए काम आती है। ये काम क्या होता है कि आपको थोड़ा सा कोड लिखोगे तो आपको सजेस्ट कर देगी। यहाँ पर इंस्टॉलेशन का ऑप्शन होगा, आप कर लेना, क्योंकि मैंने इंस्टॉल कर लिया। तकरीबन ढाई सौ से तीन सौ एम बी की, ये थोड़ा टाइम लेगी इंस्टॉल होने में, तो हमारा काफ़ी ज़्यादा टाइम सेव हो जाएगा। तो मैंने ये इंस्टॉल करके रख ली है। एंड इंस्टॉल ये आपकी तकरीबन दस से पंद्रह मिनट, अगर आपका इंटरनेट अच्छा होगा तो जल्दी हो जाएगी, अगर इंटरनेट आपका अच्छा नहीं होगा तो ये थोड़ा टाइम लेगी। तकरीबन ढाई सौ से तीन सौ एम बी की है ये। एंड हम यहाँ पर प्रोग्राम लिख लेते हैं और जस्ट मैं यहाँ पर आता हूँ इस जगह पर, और यहाँ पर हम जैसे मैं मैन टाइप करूँगा, आप देखोगे मैन टाइप करूँगा तो मुझे कोड सजेस्ट हो चुका है यहाँ पर। तो ये इसी एक्सटेंशन के थ्रू आपको कोड सजेस्ट होता रहेगा। यहाँ पर इंटर करूँगा तो मुझे यहाँ पर बेसिक कोड मिल चुका है। और जस्ट यहाँ पर तो गाइस यहाँ पर मैंने ये प्रोग्राम लिख लिया, फर्स्ट प्रोग्राम हेलो वर्ल्ड, इसे हम रन करते हैं। तो आप किस तरीके से रन करोगे इसे, यहाँ पर आप जस्ट आओगे, आने के बाद रन कोड पे आप क्लिक कर दोगे। जैसे आप रन कोड पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपका ये कोड रन हो जाएगा। गाइस अगर आपका आईडी रिटर्न वन एग्जिट स्टेटस आता है तो, और यहाँ पर आपका undefined reference to win main, इस तरीके से आपको एरर आती है, तो आपको घबराना नहीं है। आपको जस्ट यहाँ पर वन टाइप कर देना, आपको ये वन टाइम करना, ये वन टाइम आपको एरर आएगी, इसके बाद एरर नहीं आएगी। करने के बाद इसे सेव करना और सेव करने के बाद जस्ट आपको इसे स्टार्ट कर देना, रन कोड कर देना। तो यहाँ पर देख सकते हो इसका आउटपुट आ जाएगा। अगर आपको इस तरह की एरर आती है तो इस तरीके से आपको करना। आप चाहे आप जीरो करो चाहे इसे वन करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपको मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। यहाँ पर एक फाइल भी जनरेट होगी इसी नाम से, फर्स्ट डॉट ई एक्स नाम से। जैसे ये रन होगा तो मैं इसे यहाँ से हटा देता हूँ। इस तरीके से मैं आपको दिखाऊँगा। अगर आप जीरो कर दोगे, इसे सेव करते हैं तो अब प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। ये बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती है तो आपको वन करके जीरो कर देना। पहले तो वन करना, फिर उसे रन करना, और रन करने के बाद फिर आप चाहे ज़ीरो करो, आप कितने प्रोग्राम लिखो फिर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी इसमें। ठीक है, इसे आपको रन करोगे तो देख सकते हो दोबारा से फाइल जनरेट हो गई, यहाँ पर कोई भी आपको प्रॉब्लम्स नहीं आएगी। तो गाइस इस तरीके से कर सकते हो। आप टर्मिनल पर भी रन कर सकते हो। टर्मिनल पर रन करने के लिए आपको कमांड के थ्रू करोगे, लाइक इस तरीके से, जैसे आ, मैं इसे डिलीट कर देता हूँ, ये फाइल जो जनरेट हुई है डिलीट। ठीक है, इस तरीके से आपको दिखेगा। यहाँ पर G plus plus, G plus plus क्या हमारा कंपाइलर है, MinGw Compiler जो हमने इंस्टॉल किया था उसे रिप्रेजेंट करता है। यहाँ पर आपकी फाइल का नाम, जैसे मेरी फाइल का नाम है फर्स्ट, तो फर्स्ट डॉट सी पी पी, ठीक है, और सी पी पी और hyphen O, hyphen O represent करता है हमारे आउटपुट को। और यहाँ पर आप फाइल का नाम दोगे, जो भी जिस फाइल भी आप क्रिएट करना चाहते हो उसमें जिसमें अपना आउटपुट, यहाँ पर आप कोई भी नाम दे सकते हो। यहाँ पर मैं दे दूंगा यहाँ पर टेस्ट डॉट E X C, ठीक है गाइस। तो हमारा आउटपुट इसे आप समझो, ये जी प्लस प्लस हमारा कंपाइलर है, रिप्रेजेंट करता है कंपाइलर को, और first dot C P P हमारा प्रोग्राम का नाम है, और हाइफन ओ हमारा रिप्रेजेंट करता है आउटपुट को। आउटपुट फाइल आप कौन सी जनरेट करना चाहते हो, तो test dot E X C. Test, test की जगह आप कुछ भी नाम रख सकते हो, ज़रूरी नहीं है टेस्ट ही रखो, जो आपका मर्जी पड़े वो नाम रख सकते हो। यहाँ पर मैं एंटर करूँगा, यहाँ पर आप देखोगे टेस्ट नाम से एक डॉट ई एक्स नाम से एक फाइल जनरेट हो गई, जिसमें हमारा इस, अ, इसका आउटपुट है। मैं इसे रन करके दिखाता हूँ आपको, dot slash and test dot E X, इस तरीके से आप इसे रन करोगे, एंटर करूँगा, देख सकते हो हेलो वर्ल्ड का आउटपुट यहाँ पर आ चुका है। तो इस तरीके से आप अपनी फाइल को रन कर सकते हो। अब गाइस एक प्रॉब्लम इसमें है आती है जो कि, अ, vs code को यूज़ करते हैं। यूज़र से अगर आपको इनपुट लेनी है तो आपको जब तक इसमें एक सेटिंग इनेबल नहीं करोगे तब तक आप यूज़र से इनपुट इसमें नहीं ले सकते। तो आपको अगर यूज़र से इनपुट लेना है तो आपको एक सेटिंग इनेबल करनी पड़ेगी। लाइक, जैसे यहाँ से मैं आता हूँ, ठीक है, मैं आपको दिखा देता हूँ सेटिंग कौन सी इनेबल करनी है आपको। जस्ट आपको फाइल में आना है और प्रेफरेंस में आना है, लाइक सेटिंग्स प्रेफरेंस में आने के बाद आपको सेटिंग्स में आना, सेटिंग्स में आने के बाद यहाँ पर आपको टाइप करना है कोड रनर। टाइप करने के बाद आपको जस्ट नीचे आते रहना, नीचे आते रहना और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा, ठीक है, रन इन टर्मिनल। अगर आप यूज़र से, मैंने तो यहाँ पर चेक कर दिया, लेकिन आपका ये चेक नहीं होगा। जब अगर आपका चेक नहीं होगा तो आप यूज़र यहाँ से वैल्यू नहीं दे सकते टर्मिनल के थ्रू, आपको इसे चेक करना पड़ेगा। आप टर्मिनल के थ्रू वैल्यू दे सकते हो अपनी जो यूज़र को अपने प्रोग्राम में आप वैल्यू लेते हो तो यहाँ से आप वैल्यू दे सकते हो, आपको इसे चेक करना पड़ेगा, ठीक है। तो इस को आप फिक्स कर लेना, आप इसे चेक कर देना जैसे मैंने कर रखा, तो आपकी यहाँ की जो यूज़र से जो इनपुट लेते हो आप, वो वैल्यू, वो आपकी प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। तो गाइज़ अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो। इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching guys.